गुड मॉर्निंग एवरीवन, नमस्ते, राधे राधे। कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ अच्छे होगी, खुश होगी और बिल्कुल मज़े में होगे। सो, आज है जन्माष्टमी, तो आप सभी को जन्माष्टमी की हार्दिक शुभकामनाएं। Happy Janmashtami to all of you. आपको और आपके परिवार को, पूरे परिवार को जो जन्माष्टमी है उसकी हार्दिक शुभकामनाएं। और सुबह कृष्ण की जो भी पूजा सेवा थी और जो भी पंचामृत से स्नान कराना था वो सब कुछ मैंने करा दिया है, लेकिन मैं वो दिखाऊं उससे पहले आप मैंने जो कल प्रिपरेशन की थी जन्माष्टमी को लेकर के वो आप देख के आइए, फिर उसके बाद में मैं आपको है ना आगे का दिखाती हूँ कि मैंने किस तरह से सुबह के टाइम में है ना वो सब चीज़ें करी थी, पंचामृत से नहलाया, उनको कौन सी ड्रेस बनाई, ये सब कुछ आप देखिएगा। तो चलिए आप जाइए, जब तक मैं अपना खाना बना लेती हूँ। नमस्ते दोस्तों, राधे राधे। कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ अच्छे होगे, खुश होगे और बिल्कुल मज़े में होगे। आज है अठारह तारीख और जन्माष्टमी से एक दिन पहले का दिन है। यहाँ पे मैं ये ना आटा आया था तो उसका कट्टा भर रही हूँ। एक्चुअली ना उसमें था थोड़ा आटा, लेकिन मैंने सोचा कि पंजीरी है ना मैं नए आटे से ही बनाऊँ। तो यहाँ पे मैं ना आटे को छान ले रही हूँ और मैं यहाँ पे ना ज़्यादा मतलब इतनी ज़्यादा भी नहीं बनाऊँगी, ठीक ठीक बनाऊँगी, क्योंकि आटे की पंजीरी हमारे घर में है ना सब लोगों को पसंद है। वैसे व्रत में तो हम लोग है ना ऐसे अन्न नहीं खाते हैं, मतलब मैं ना जन्माष्टमी का व्रत रखूँगी तो उसमें अन्न नहीं खाते हैं, नमक नहीं खाती हूँ मैं। जैसे कूटू के आटे की पकौड़ी है, खीर है, साबूदाने की, ये सब चीज़ें बन बनती है और यही खपती हैं। लेकिन है ना भोग में ना ये पंजीरी लगाई जाती है। तो पंजीरी में यहाँ पे ना बेसन की, आटे की और धनिए की तीन तरीके की पंजीरी बनाऊंगी। तो धनिए की पंजीरी तो मैं कल बनाऊंगी, हाथ की हाथ ही ताज़ा ही, और लेकिन मैं ये वाली पंजीरी आज ही बना करके रख रही हूँ, क्योंकि कल है ना इतना ज़्यादा टाइम नहीं रहता डेकोरेशन ये सब कुछ। तो यहाँ पे मैंने ना घी ले लिया था, तो छोटी तीन चम्मच लिया था मैंने, क्योंकि तीन कटोरी लिया था। तो पंजीरी में ज़्यादा घी नहीं लगता है। और यहाँ पे मैंने ना आलू बरी की सब्ज़ी बना ली थी, तो यहाँ पे बस है ना मैं वही सर्व करने लग गई थी। और हर्षित भी स्कूल से आ गया था, तो वो अपनी पेंटिंग दिखा रहा था कि मम्मी स्कूल में देखो आज है ना पेंटिंग पेंटिंग करी और ना ऐसे कलर वगैरह भरे, तो तो मेरे को बस वो यही सब कुछ दिखा रहा था, तो मैं वो देखने लग गई थी। उसके बाद में ना दोपहर में ना सो गई थी, सही बताऊँ तो, क्योंकि आ, सुबह भी जल्दी उठती हूँ और रात को भी देर हो जाती है, तो फिर दिन में ना नहीं तो अगर ऐसे ना सोऊं तो फिर तो <laughs> मतलब पागल ही हो जाऊँ, इसलिए ना थोड़ा सोना भी ज़रूरी है। तो आधा एक घंटे के लिए सो गई थी। और अभी है ना यहाँ पे मैंने नारियल ले लिया है, ये एक बाउल भर के मैंने ये नारियल का बुरादा लिया था। तो इसको मैं हल्का सा भूनूंगी, ज़्यादा नहीं कि कलर चेंज हो जाए, इतना कि इसके अंदर से थोड़ी सी खुशबू सी आने लग जाए और अगर इसके अंदर कोई नमी हो तो वो निकल जाए है ना, और एक अल, अलग सी खुशबू आ जाए। इसमें मैंने घी वगैरह कुछ भी नहीं डाला है। मैं यहाँ पे नारियल की बर्फ़ी बना रही हूँ, इसे नारियल का पाक भी बोल सकते हो आप। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है और जितना ये नारियल का पाक लूँगी ना उतनी ही आपको चीनी लेनी है। अगर आप कम मीठा खाते हो तो फिर आप है ना थोड़ी सी कम ले लीजिए, लेकिन अगर है ना ठीक ठीक ज़्यादा खाते हो मीठा तो फिर आपको बराबर क्वांटिटी में लेनी है। और जितनी चीनी लोगे ना उसका आधा पानी लेना है। तो यहाँ पे मैंने ये ले लिया है और बस इसको चाशनी को बनाना है।
ना बर्फ़ी वगैरह बनाते हैं तो उसके लिए एक तार की चाशनी बनानी होती है तो वही मैं बना रही हूँ। और मैं यहाँ पे बोल रही थी कि ना जैसे गंदगी वगैरह होती है ना तो उसके लिए ना आप दूध डाल करके निकाल सकते हो। या फिर ना आ, क्या बोलते हैं या तो फिर आप है ना चीनी को देख करके ही है ना फिर ना डालिए। और यहाँ पे मैंने प्लेट को भी ग्रीस कर लिया है और यहाँ पर देखिए मेरी चाशनी में ना बिल्कुल भी गंदगी नहीं है इसलिए मैं दूध वगैरह नहीं डालूँगी। लेकिन अगर आपकी चाशनी में आपको कोई गंदगी दिख रही है तो आप है ना एक चम्मच दूध डाल दीजिए। इससे पता है क्या होता है कि चाशनी के अंदर जो भी गंदगी होती है ना वो किनारी किनारी पे आ जाती है। तो फिर दूसरी चम्मच से निकाल लो अच्छे से आराम से निकल जाती है मतलब। या फिर चीनी बीन के ही डालो ना ये वाला स्टेप करना ही नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं ना बस है ना अब ये चेक कर रही हूँ कि है ना हो गई है कि नहीं हो गई है। तो काफ़ी टाइम मतलब हो गए हैं मुझे पाँच दस मिनट। तो मैं यहाँ पे चेक कर रही थी हो गई है क्या। तो ये अभी थोड़ी सी हल्की सी रह गई तो मैं इसे थोड़ा सा और कुक होने दूँगी। और उसके बाद ही मैं यहाँ चेक कर रही हूँ तो ये एक तार की चाशनी एकदम बन गई थी। जब एक तार लंबा सा टूटने लग, होने लग जाए ना तब समझना हो गई है। और उसके बाद में इसको डाल देना है बुरादे को। बिल्कुल सिंपल सी है, बहुत जल्दी से बन जाती है और बहुत टेस्टी भी लगती है। तो यहाँ पे मैंने डाल दी है इसको। आप अगर आपके पास है ना इलायची हो तो आप इलायची को भी डाल सकते हो पीस करके, तो इससे ना और ज़्यादा खुशबू आने लग जाती है। तो यहाँ पे मैंने पहले से ग्रीस करी हुई थी, इसलिए ही ग्रीस करते हैं क्योंकि ना बहुत जल्दी से है ना कि जम जाती है ये, नहीं तो फिर ना कढ़ाई के अंदर ही जम जाएगी। इसलिए ना यहाँ पे मैंने थाली को ग्रीस कर लिया था और यहाँ पर मैं इसको ना पलट दूँगी। पलटने के बाद में इसको पूरी थाली पे फैला लेंगे। अगर जैसे कम है, जैसे मैंने कम ही बनाई है, मैंने तो भोग के हिसाब से बनाई है क्योंकि है ना हम लोग है ना छप्पन भोग लगाने की सोच रहे हैं। तो कल छप्पन भोग लगाएंगे हम जन्माष्टमी वाले दिन। तो इसलिए मैंने ये एक दो सामान मैं सोच रही थी कि मैं घर के अंदर ही बना लूँगी, तो इसलिए मैं ये बनाने लग गई थी। वैसे तो है ना हस्बैंड जी बोल रहे थे मैं बाज़ार से ही लेके आऊँगा, तो वही है ना ज़्यादा मेहनत करने की मतलब व्रत में ज़रूरत नहीं है ऐसे। लेकिन मेरा मन था कि है ना मैं ये सब कुछ करूँ, तो मैं इसलिए ना कर रही थी कि मैं बनाऊँगी नहीं है ना कृषि को अपने हाथ का भी एक दो एक दो चीज़ तो मैं अपने हाथ की भी खिलाऊँ। तो यहाँ पे मैंने जमा दिया था और उसके ऊपर ना मैंने यहाँ पे गुलाब की जो पंखुड़ियाँ होती है ना सूखी हुई, वो वाली मैंने इसके अंदर ना लगाती है। देखने में ना सुंदर लगता है क्योंकि वाइट के ऊपर ऐसे पिंक पिंक सा लगा हो तो अच्छा लगता है ना। इसलिए अगर आपके पास है ना जैसे पिस्ता है तो वो डाल सकते हो, काजू है, बादाम है, वो डाल सकते हो। तो नॉर्मली मेरे पास ये पंखुड़ियाँ तो हमेशा रहती हैं तो मैंने इनको ही डाल दिया है। वैसे मेरे पास है ना बादाम भी थे, लेकिन फिर मैंने सोचा कि नहीं पंखुड़ियों से ज़्यादा अच्छा लग रहा है, तो थोड़ा सा है ना वो भी करना चाहिए इन्वेंशन। और यहाँ पे ना घी लगा ले रही हूँ मैं चाकू के ऊपर, और ये सेमी ड्राई हुई है अभी, ज़्यादा बिल्कुल सूख है ना वो नहीं हुई है, सूखी नहीं है बिल्कुल एकदम, लेकिन ये आधी सी है ना सूख गई है, तो आधी पे ही है ना मैं इसके अंदर कट लगा दूँगी। इससे ना आसानी से है ना कट लग जाते हैं। फिर अगर बिल्कुल सूख जाती है ना उसके बाद कट करने में ना बड़ी दिक्कत होती है, चक्कू चलता नहीं, बहुत टाइट हो जाती है ना इसलिए। तो यहाँ पे मैंने इनको कट कर लिया है। उसके बाद में इनको ना थोड़ी सी देर ऐसे ही रहने दूँगी और तब तक मैं ना एक दूसरी पंजीरी और बना ले रही हूँ बेसन की। तो इसके लिए भी मैं यहाँ पे ना एक चम्मच बेसन ले ले, एक चम्मच है ना घी ले रही हूँ, छोटी वाली चम्मच, क्योंकि बेसन की पंजीरी भी है ना यहाँ पे कोई नहीं खाता है, लेकिन है ना मुझे बहुत अच्छी लगती है, हमारे जयपुर में बनती है। हमारे मतलब हमारे जयपुर में तो खैर धनिया की पंजीरी से भोग लगता है हमारे मेरे मायके में, लेकिन मेरे ससुराल में ना आटे की पंजीरी से भोग लगता है और मुझे बेसन की पंजीरी भी अच्छी लगती है तो मैंने सोचा कृषु के लिए मैं तीनों ही तरह की पंजीरी बनाऊँगी। तो मैंने यहाँ पे बेसन की पंजीरी भी है ना भूनने के लिए रख दी है और यहाँ पे ना बस है ना से हिलाते रहेंगे, गांठ ना पड़े इसलिए करते रहेंगे। यहाँ पे ये सूख गई थी मतलब एकदम ठंडी हो गई थी तो मैंने इनको है ना निकाल रही हूँ, मैं देख रही हूँ कैसी जमी है। तो एकदम देखिए कितनी परफेक्ट ये जमी है, आप देखिए कितनी अच्छी लग रही है। मैंने कृषु का नाम लेकर के है ना इनको बनाई है और बहुत ही अच्छी बनी है। खैर चाकी तो खैर नहीं है क्योंकि पहले ये ना उनको भोग लगेगा, उसके बाद में ये ना हम लोग खाएँगे। अभी तो खैर ये ना ऐसे पर देखने में बहुत ही अच्छी लग रही हैं। मैं सोच रही थी बेसन की बर्फ़ी भी बनाऊँ, लेकिन हस्बैंड जी ने ना मना कर दिया। और ना और ना आप लोग है ना आई, वो दीजिएगा कि ना आइडिया कि ना छप्पन भोग में क्या क्या लगा सकते हैं, तो आइडिया मिल जाएगा थोड़ा सा। तो यहाँ पे मैंने बर्फ़ी बना ली और देखिए कितनी अच्छी लग रही है। मैं एक बार आपको दिखाती हूँ इसका वो। बेसन की जो नारियल की बर्फ़ी थी वो तो हो गई है और यहाँ पे बेसन भी है ना ठंडा हो गया है। तो ठंडा होने के बाद में मैं यहाँ पे ना बूरा डाल रही हूँ, तो लेकिन बूरे के अंदर इतनी सारी गांठें हो रही थी तो मैं सोची थी छानूँ, तो फिर वो छन नहीं रहा था। मैंने बोला ला प्लेट में ही रख के छानना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं <laughs> सोच रही थी बर्तन कम हो, मैं काम करती हूँ ना किचन में, मेरा ये रहता है कि मैं सोचती हूँ बर्तन कम ही हो जितने हो सके। तो यहाँ पे है ना मैं इसको चलनी को ना प्लेट में रख करके और छान ले रही हूँ। तो फिर इस बस इस ना जो ये बूरा है इसको इसके अंदर ऐड कर लूँगी। ये ना आट और ये आटे वाली है तो आटे वाली के अंदर मिक्स कर रही हूँ, ऐसे ही बेसन वाली में कर लूँगी और धनिया वाली तो है ना मैं कल बनाऊँगी। तो ये सारी चीज़ें मैंने ना जन्माष्टमी से एक दिन पहले ही बना ली थी। बाकी है ना छप्पन भोग की तैयारी करने में लगे हुए थे और बाकी है ना मैं आप लोगों को कल ही बताऊँगी कि क्या हुआ, छप्पन भोग कैसे लगा, लगा या नहीं लगा। ये सारी चीज़ें आप है ना देखने के लिए ना जुड़े रहिए। तब तक है ना मुझे इजाज़त दीजिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप अपना खूब सारा ध्यान रखिए, खुश रहिए, कीप एंजॉइंग। जय माता दी, Radhe Radhe and once again happy Janmashtami to all of you. Thank you so much for watching this video. Radhe Radhe.